आज हम बना रहे हैं जर्दा चावल जो बनाने बहुत ही असाना और बहुत ही मज़े के बनते चले बनाना शुरू करते हैं एक किलो मैंने चावल लिए सेला आदा गेंटे पहले बगो के रख लिए आदा किलो चीनी लिए एक कप ऑईल का लिए चार छोटी लाची लिए गरी लिए थोड़ी सी और थोड़े सा मेवा खुला मैंने पानी रखा पानी को बाल आ चुका अब इसमें एड़ करेंगे जब्दा कलर हाफ चमज छोटा और चमज के साथ इस तरह हो अलाएंगे तांके कलर एक जैसा हो जाए अब इसमें एड़ करेंगे चावन अब इसमें हम चमज हो लाएंगे थोड़ी देर बाद हमें इसमें चमज हो लाएंगे तांके चावन जुड़े ना पांच से चे मिन्ट होगे चावन को अबाल आते होगे अभी इस तरह दो मिन्ट अभी और अबालाने देंगे यह देखें टीन कनी रहेगी चावन अब हम इंका पानी नका लेते हैं टोटल मैंने दस मिन्ट चावन को उबाल किया अब हम चावर का पानी एक कब ऑई डालेंगे और इसके साथ ही हम चीनी एड़ कर देंगे अब इसको मेल्ड होने के लिए मैं इसमें आड़ कर रही है दूद और मलाई आप चाहे हैं तो पानी भी आड़ कर सकते हैं चीनी मेल्ड हो रही है अब इसमें आड़ करेंगे छोटी लाची मैंने उसके दाने निका लिए वह एड़ करीं अब मैं गरी और मेवा भी इसमें आड़ करीं गरी मेवे को मैंने अच्छे से दो लिया था इसमें बहुत ज्यादा ड़स्त होती है इसलिए मैंने तीन से चार पनी दो याद चार से पांच मिंट मैंने पकाया है चीनी अच्छे से मैल्ट हो तुकी यह देखें आप इसमें आड़ करेंगे चावल अच्छे से आप पूमीक्स करेंगे चावलों को चावलों के अंदर जो पानी होता हो और जो हमने दूड अड़ किया था चीनी मेल्ट करने के लिए इनमे से पानी जो निकला वो हम तीन से चार मिंट फ्लेम हम हाई करके बगार कवर से लगाए खुशक करेंगे चार से पांच मिंट मैंने फ्लेम हाई किया पानी सारा खुशक हो चुक है अब हम दम लगाएंगे मेवा डलेंगे और दम वाला फ्लेम करेंगे दस मिंट कवर लगा के दम देंगे फ्लेम हम बन कर देंगे माश्यला सुबहानला जर्दा चावल हमारे त्यार यह देखें केला केला चावल त्यार हो अब हम डिश आउट करते हैं डिश आउट करते हैं आउट करते हैं आउट करते हैं ठाचा हम अबlarda